Staff loan app से आप लोग दो हज़ार से लेके तीस हज़ार रुपये तक की loan ले सकते हो। आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देनी है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी कोई भी एक पासवर्ड डाल देनी है। पासवर्ड डालने के बाद आपको कुछ करना है नहीं, गो का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और आपका अकाउंट दोस्तों Staff loan app पे जो है लॉगिन हो जाएगी। अगर आपका अकाउंट Staff loan app पे नहीं बनी है तो आपको क्रिएट वाली जो यहाँ पे अकाउंट वाला ऑप्शन दिख रही है इस पर आपको क्लिक कर देनी है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बोलेगा मोबाइल नंबर को फिल करो, मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। फिर आपको दोस्तों गेट ओ टी पी के ऑप्शन पे क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद आपके इसी मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी भेज जाएगी जब आप लोग वेरीफाई कर लोगे। यहाँ पर आप लोग दोस्तों देख सकते हो एक नंबर है, मैं इस नंबर को यहाँ पर डाल लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इतना करने के बाद आपका जो है वेरीफाई हो जाएगा। जब आपके दोस्तों उसी नंबर पे ओटीपी भेज दिया जाएगा तो आप लोगों को इस वाले कॉलम में भर देना है उस ओटीपी को। ओटीपी भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अपना कोई भी एक पासवर्ड को रख लेनी है। इतना करने के बाद दोस्तों आप सभी लोगों को कुछ करना है नहीं, यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आपको कंफर्म कर देना है। आपका अकाउंट Staff loan app पे बन जाएगा। Staff loan app पे आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे देख ही सकते हो कि दो हज़ार रुपये से लेके हम लोगों को तीस हज़ार रुपये तक की loan मिल सकती है। और इस ऐप पे जो loan मिलेगी वो इक्यानवे दिन से लेकर डेढ़ सौ दिन के लिए ही रहेगी। कम से कम दोस्तों इस ऐप पे जो इंटरेस्ट रेट लगता है वो लगता है पच्चीस परसेंट का, ज़्यादा से ज़्यादा तीस परसेंट का इंटरेस्ट रेट लगता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है। और यहाँ पर आप लोगों को जो हैंडलिंग फ़ी देनी होती है जिसमें आपका जीएसटी भी इंक्लूड रहता है, वो 200 से लेकर दोस्तों 500 के बीच में होती है। आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों आप लोगों को जैसे यहाँ पे एग्जांपल में देख ही सकते हो, अगर आप लोग दस हज़ार रुपये की loan लेते हो तीन महीनों के लिए तो आपको दोस्तों हैंडलिंग फ़ी दो सौ रुपये दिखा देना होगा और इंटरेस्ट रेट तीन महीने की यहाँ पे सात सौ देनी होगी। जब आप लोग दस हज़ार का loan ले रहे हो, जब पैसा लौटाने जाओगे तो टोटल दोस्तों आपको दस हज़ार नौ सौ रुपया लौटाने होंगे, कुल इंटरेस्ट रेट और जीएसटी हैंडलिंग भी सबको लेकर। आपकी एज दोस्तों इस Staff loan app पे होनी चाहिए loan लेने के लिए अट्ठारह साल से लेकर पचपन साल के बीच में। अगर आप लोग का एज अट्ठारह से लेकर पचपन के बीच में है तभी आप लोग इस ऐप से loan ले सकते हो। और इस ऐप से loan लेने के लिए आप सबसे पहले इंडियन होना चाहिए और आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो अच्छी होनी चाहिए। अगर आपकी क्रेडिट स्कोर अच्छी नहीं है तो इस ऐप पे आपको loan नहीं मिलेगी, खुद यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है। तो दोस्तों जब भी आप लोग loan ले लोगे तो loan को लौटाना भी है, वरना अगर कोई भी लेट किए, अगर परेशानी किए तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे फंसाया भी जा सकता है। इस ऐप पे आप लोगों को लो इंटरेस्ट रेट बताया जा रहा है और कम फी भी बताया जा रहा है। No collateral and credit card require की यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Hundred percent safe customer information financial information है। आरबीआई रजिस्टर्ड ऐप बताई जा रही है। चलिए दोस्तों हम लोग इस ऐप के बारे में और भी डिटेल से जानेंगे। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि Staff loan app की कस्टमर केयर की यहाँ पर डिटेल्स है। आप इनसे डायरेक्टली दोस्तों राब्ता कर सकते हो, जो भी बात करना आप इनसे डायरेक्टली बात कर सकते हो अगर कोई भी प्रॉब्लम्स होती है तो। तो इस ऐप पे आपको दो हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये तक की जो loan मिली कितने दिनों के लिए मिली, वो तीन महीने से लेकर दोस्तों।
आप यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच महीने के लिए ले पाओगे। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि 2.8 की रेटिंग मिली है, 175 लोगों ने रिव्यूज़ देने के बाद भी। किस वजह से है वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। पचास हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इस ऐप को डाउनलोड किया हुआ है। तो दोस्तों आप लोग नज़र डालोगे तो इस ऐप पे loan लेने के लिए कुछ ज़्यादा चीज़ देने की ज़रूरत नहीं है। इस ऐप पे दोस्तों loan लेने के लिए आपको सबसे पहले अपना पर्सनल डिटेल्स, इसमें आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, नेम, एक फ़ोटो, पैन कार्ड और आधार कार्ड को अपलोड करना होगा। इतना करने के बाद दोस्तों आपको अपनी बैंक की डिटेल्स भरनी होगी। जब आप लोग अपनी बैंक की डिटेल्स में अकाउंट नंबर दे दोगे और आईएफएससी कोड दे दोगे तो दोस्तों उसी बैंक में आपके पैसे भेज जाएंगे। जब भी आप यहाँ पे पैसे सेलेक्ट करोगे, अगर आपको पाँच हज़ार चाहिए तो पाँच हज़ार पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई जैसे ही कर देते हो वैसे ही दोस्तों आपको पैसे मिल जाती है इस ऐप पे और बहुत ही जल्दी आपको इस ऐप पे loan वैसे देने की सुविधा बताई जा रही है। तो चलिए दोस्तों हम लोग जानेंगे कि ये एप्लीकेशन real है या fake. तो दोस्तों जब आप लोग नीचे आओगे तभी आपको पता चलेगा कि ये ऐप real है या fake. आप यहाँ पर दोस्तों इस बंदे को देख सकते हो, ये बंदा जो है रिव्यूज़ दिया है, काफ़ी दोस्तों निगेटिव रिव्यूज़ दिया है, बता रहा है कि ये एप्लीकेशन ठीक है नहीं, loan नहीं देती है। इस पर आपको एक्सपीरियंस इस बंदे का बहुत बेकार है। और वहीं पे ये बंदा रिव्यूज़ जो दिया है पॉजिटिव रिव्यू जानबूझकर दिया है क्योंकि उसे loan मिल जाए। नीचे में आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों ये बंदा भी बता रहा है कि it's not loan provide app, ये loan नहीं देती है, आपका जो डाटा है वो हैकर के पास यहाँ पर दोस्तों भेज देता है और आपके साथ fake फ्रॉड भी कर सकता है और ये एप्लीकेशन fake भी है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को इतनी सारी चीज़ें इस ऐप पे देखने को मिल रही है। ये लोग इस ऐप को यूज़ किए इसी वजह से रिव्यूज़ दिए हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गई होगी कि staff loan app को यूज़ नहीं करना है, ये एप्लीकेशन fake एंड फ्रॉड है। और इस ऐप से अगर आप loan लेते भी हो तो अपने रिस्क के ऊपर लीजिएगा, मेरे कहने पे बिल्कुल भी मत लीजिएगा। दोस्तों ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई थी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।